अज़ो एबरिबडी वेलकम गुड मॉर्णिंग आज हम लोग एक इम्पोर्टेंट टॉपिक डिसकस करेंगे इम्पोर्टेंट है और बहुत पॉमन है और बहुत मिस्कंसेप्शन बीए इसके बारे में ना देखने से आसान लगता है हमें लगता है कि हमें इसके बारे में लेकिन आक्तर हम इसके बारे में गलत जानकारी रखते हैं तो इसके लिए आपके सामने ये टॉपिक और एक एक्सक्यूज ये कि मेरा लैपटप कुछ गरबर कर रहा है इसलिए मैं पीपीटी शो नहीं कर पारी हूँ इसलिए मुझे वर्ड फाइल से ही आपको समझाना प क्यों कि इसको हम लोग अब फील करते हैं और प्रैक्टिकली हमने करके देख लिया है यही अभी दो तीन साल पहले हम लोग जब ICT के बारे में पढ़ते थे तो पढ़ाने वाला भी इन जनरल सिर्फ थेरी जानता था और पढ़ने वाला तो थेरी जानता ही था क्योंकि हम बस बात कर लेते थे कि हम किस तरह से ICT को एजुकेशन में यूज कर सकते हैं क्या इसका fundamental है क्या इसके usage है क्या इसकी problems है क्या consequences हो सकते हैं लेकिन अब पिछले दो सालों से mainly Corona pandemic की वज़े से जब हम सब लोगों को online mode में shift होना पड़ा तो हम लोग ICT को बहतर समझ पा रहे है क्यों कि हम सबने देख लिए हैं इसके प्रयोग भी इसके प्रयोग में होने वाली दिक्कतें भी और इसके प्रयोग में होने वाले लाभ भी सबसे पहले तो यह जाने प्रीज मेरी काम नहीं कर रही है इसलिए मैं हाईलाइट, गलीट यह सब उसमें हो नहीं रहा है आज आप इसको ऐसे ही समझ दीजिए ICT in education सबसे पहले तो हम जाने ही ICT का फुल फॉर्म किया है बहुत-बहुत कभी-कभी जानकार लोग भी इसको information and computer technology समझते हैं तो कि आपको पता होगा और पता होना भी चाहिए और आप इसमें आगे भूल नहीं करेंगे कि यह information and communication technology है तो अगर हम इसके बार में कुछ भी ना जाने तो भी हम यह कह सकते हैं कि ऐसी मतलब जब हम तकनीक इस्तिमाल करते हैं किसमें तकनीक इस्तिमाल करते हैं information, seek करने में और उसको communicate करने में तो वही ICT कहलाता है तो यह जो एक first पैरा में इसकी definition लेकर इसमें matter बहुत जाता है आप अपने आप से पढ़ लिजेग उसको दीरे-दीर स्क्रॉल करके पर समझाने वाला matter सिर्फ इतना है कि ICT stand for information and communication technology यह हो गया and are defined और कैसे परिभाशित किया जा सकता है और the purpose of this primer is a diverse set of technological tools मतलब कि tools हैं कैसे tools हैं technological tools हैं और diverse set हैं मतलब एक तरीके का नहीं बहुत तरीके के हमको technological tools मिले हुए हैं and resources यानि हमारे पास उपरण भी हैं हमारे पास संसाधन भी हैं किसके लिए used to communicate इससे हम संचारित कर सके and to create उत्पन कर सके disseminate उसका प्रसार कर सके store means उसको इकत्र कर सके उसको store करके सुरक्षित रख सके and manage information यानि कि हम सूचना का क्या कर सकते हैं सूचना को संपरेशित कर सकते हैं सूचना उत्पन कर सकते हैं सूचना का प्रसार कर सकते हैं सूचना को इकट्णा कर कर सकते हैं और सूचना manage भी कर कर सकते हैं जब हम लोग research करते हैं सबस्क्राइब पsm॥नीया करते हैं वह तो उसके इतना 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 एक मैटियल हुजाता है इतना राइट प siitä इतना इंचर्वियू का इतना ऐसका र और ऐसमें एक।्स ट्रांस्क्रेप्ट करेंजि़ करना एक बहुत-बहुत पड़ी अपमें आप में दिखत की बात जाती है लेकिन अगर हम ICT का यूज़ करेंगे तो हम ये सारी चीज़े easily कर सकते हैं क्यों? क्योंकि technology का मतलब ही है कि वो काम जो हम आसानी से कर सके हैं वही सब टेखनीक कहलाता है इस टेखनोलोजीज इंक्लूड इसमें आएगा क्या-क्या computers हम सब जानते हैं Internet इंटरनेट के बिना हमारा computer नहीं काम का है Broadcasting Technologies Broadcast कर सकें जैसे की Radio and Television and Telephones जिसमें की Radio and Television हम बहुत दिनों से इस्तिमाल कर रहे हैं ICT में लेकिन इसको वो popularity नहीं मिली जब computer इंटरनेट के आने से मिल गई है क्योंकि जब open and distance education था तो Radio, Television और टेलीफोन और ये सब इसी तरीके से चल रहा था कारिकरम लेकिन वो इतना popularized नहीं हुआ education में ये तो हो गया हमारा ICT in education कोई कुछ भी पूच ले long question पुचे, short question पुचे आपसे optional पुचे, objective पुचे तो आप बता सकते हैं कि ICT क्या है और education में क्या इसका usage जहिए तो अभी आगे बात करते हैं अच्छा फिर ये matter आप खुद पर सकते हैं इसमें कोई ऐसी बात नहीं e-learning e-learning बहुत एकदम common सा बहुत बातचीफ में प्रयोग किये जाना वाला term हो गया e-learning e- for electronic learning for learning तो ऐसी learning जो electronically हो रही है या कहीं electronic means उसमें सहीयोग पुरदान कर रहे हैं वही e-learning है तो इसके बारे में दो-चार बात हैं क्या most commonly associated with higher education higher education से mainly associated है पर अब तो बच्चा बच्चा बच्चे लेर्निंग कर रहा है modules आते हैं चोटे बच्चों के हम लोगों ने पढ़ाई के अंतिम वर्ष में जाना कि module क्या चीज़ होती है और nursery के बच्चे का module आता है e-learning वैसे in general associated with higher education है corporate training e-learning income passes learning it all यानि कि formal भी हो सकती है informal भी हो सकती है non-formal भी हो सकती है और जो खास बात आपको बताने वाली है वो क्या है कि इसमें क्या क्या होगा internet और intranet या extra net भी होगा यानि कि local area network या LAN और wider area network या WAN किसके लिए for course delivery थाकि हम आपके सामने deliver कर सके course interaction आपसे अंतर संबंद सह संबंद स्थापित हो सके evaluation आपका मूल्यांकन हो सके and or facilitation या हम ये सारी चीज़े अगर हम facilitate करना चाहते है चाहते हैं कि अच्छी तरीके से हो जाए आसानी से हो जाए तो उन सब चीज़ों के लिए e-learning की जरूरत है others prefer the term online e-learning e तो है तो online तो अपने आप ही है web-based learning है ना कहीं कहीं आप ये शब्द भी सुनेंगे ये भी चत्मिन नोलाजी सुनेंगे web-based तो web-based learning क्या है subset of e-learning यानि कि e-learning एक umbrella term है उसके नीचे web-based learning आएगा और क्या होगा refers to learning using an internet यानि कि हम internet के तुरू जो कुछ भी पढ़ेंगे web है ना worldwide web www. के हिसाब से वहाँ सर्च करके browser करके chrome browser, internet, mozilla, firefox जितने भी दुनिया भर के तमाम तरेके है वहाँ पे अगर आप कुछ सर्च करके पढ़ रहे है तो वो सब कुछ web-based learning हो जाएगा लेकिन चुकि यह electronic तो है ही E के नीचे याएगा E learning जो है वो upper term है, umbrella term है उसके नीचे हमारा web-based learning आ रहा है और और इत के अलसो भी विवर्स लर्निंग तुरू यह तो हमको पता ही है कि जब हमने learning को electronic means की साहता से कर लिया वो learning e-learning होगी लेकिए मैं बहुत इन शॉट बतारी मापको और मैंने पीपीट में कुछ और इसमें आड करने की कोशिश की थी but unfortunately I am unable to show it to you because my computer has some problem today but I have to upload this material of my students so please bear with this yeah then blended learning blended learning में क्या है कि what is blended learning? blended learning blend कया गया है इसको blend कया गया है यानि कि blended का मतलब यह हो गया है कि हमने कुछ दो चीजों को मिलाया है और in general हम लोग क्या जानते हैं blended learning के बारे में कि online और offline को मिलाना है लिकिन यह मिलाना इतना आसान नहीं है ना हम उसको इतने सही शब्दों में सही रथों में हर समय समझते हैं तो blended learning भी बहुत बहुत popular term हो गया है इसको कहीं hybrid learning भी कह रहा है पर blended learning जोटा में वो ज्यादा popular हुआ है इसका क्या मतलब है इसका क्या मतलब है this refers to learning models that combine traditional classroom practice with e-learning यानि कि हम जो traditional classroom करते हैं करते थे offline method में chalk talk method में उच में अगर हम learning e-learning solutions जोड़ दें वो blending हो जाएगी किस तरह की blending कि online plus offline for example क्या कर सकते हैं बिसे कि students को हम धा रहें classroom में तक हमारा लेकिन can be assigned both can be traditional class can be assigned both print-based and online materials have online mentoring sessions with their teacher who chat and are subscribed to a class email list यानि कि हम क्या कर सकते हैं कि ट्रेडिशनल क्लास है लेकिन हम उनको सिर्फ चॉक और टॉक मिथट से नाप material प्रोइड करें print-based material दे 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 हम उनको कुछ online material दे दे हम उनको कुछ online material दे दे हम उनका कोई Google Classroom ट्रेडिशन कर ले इस तरीके के काम कर लें तो यह क्या कहलाएगा कि हमारी चल रही है वेब बढ़ाई online course है लेकिन टोटली ओनलाइन करके कुछ लेक्टर्स हम उसको synchronous mode में ले आएं कुछ हम offline कर लें कुछ हम interaction कर लें तो इस तरह से situation based जिससे हमारा सबसे फाइदा क्या होगा फाइदा यह है कि हम best output निकालना चाहते हैं best output निकालना चाहते हैं इसलिए हमने online और offline को judiciously mix कर दिया है ताकि हम क्या कर सके हैं कि optimum mixture हो जाए instruction और delivery method पर ताकि optimum level पे हम learning outcomes को achieve कर आएं फिर एक term जो बहुत popular है आज कल वो है open and distance learning what is open and distance learning open and distance learning is defined by the commonwealth of learning as a way of providing learning opportunities that is characterized by the separation of teacher and learner in time and place और both time and place बहुर भी बहुत कुछ है आप पढ़ सकते हैं इसको कह रहे हैं कि इसकी main जो सबसे खास बात है वो यह है कि जो teacher है और वो जो learner है वो एक समय और एक स्थान पे एक साथ नहीं है या तो एक समय नहीं है या एक स्थान पे नहीं है या ना तो एक समय पे और ना एक स्थान पे है तो ऐसी जितनी भी learning होंगी ऐसी जितनी भी opportunities हम learner को provide कर सकते हैं वो सब कुछ open और distance learning में आ जाएगा open मतलब खुला हुआ है distance मतलब दूरी है खुला हुआ हुआ in the sense कि हमने आपके कोई foundation नहीं लगा है कि अभी आपका admission होगा अभी आपको exam देना अभी certification है liberal है, flexible है यह सब लोग चानते है लेकिन फिर भी बताने के लिए फिर what is meant by a learner अच्छा एक बात यह चुकि मेरा PPT नहीं था तो मैं में में समिस हो गया blended learning के बाद में जो आपको चीज़ बताना चारी थी वो थी है flipped classroom यह term भी बहुत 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 ज़्यादा popular है और generally अब तो लोग जाने लगें इसके बारे में बातचीत होने लगी है practically हम लोग इसका use करने लगें लेकिन फिर भी अगर आप नहीं जानते हैं तो इसको ज़रूर जान लीजिए कि flipped classroom का मतलब है हमने classroom को flip कर दिया है classroom को flip नहीं किया है classroom में actually जो होता था उसको flip किया है तो classroom में होता क्या था classroom में यह होता था कि teacher class में जाता था वो कोई content आपको पढ़ाता था और घर से आपको home worker के लाने को देता था हम सब ने अपने बच्पन की और almost सारी पढ़ाई ऐसे ही है तो गब हम आपको पढ़ा रहे हैं जब हम आपको instruction प्रवाइड कर रहे हैं information प्रवाइड कर रहें तो हम learning की कौन से हम cognitive domain के कौन से लेवल पर हैं knowledge comprehension application तो हो नहीं रहे है याणि की यह सब क्या है L.O.T.S. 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 means lower order thinking skills तो lower order thinking skills में तो क्या है teacher वो student के साथ है याणि कि हम अगर वाइगोट की कहसाब से देखे तो हम Z.P.G. के state में हैं कि teacher की presence में बच्चा अच्छा से सीब रहा है याई है जब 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 लेकिन हम घर में क्या कहते थे तो सवाल करके लाने को exercise, reasoning based, analogy और सारे सवाल हम उसको घर से बोलते थे करके लाने के लिए घर में वो क्या यूज कर रहा है HOTS means higher order thinking skill क्यों क्यों कि वहाँ वो application, analysis and synthesis का का काम कर रहा है तो कि वहाँ पर teacher उसके पास नहीं है more knowledgeable person उसके पास नहीं है in general हमने क्या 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 कोई philosophy कोई flip कर दिया कि हम class में तो information यानि lots को कप करेंगे prior to the class और कैसे करेंगे यहीं पर blended learning का use हो जाएगा कि हम अफली offline पढ़ा रहे हैं उनको लेकिन हम उनको print material उनके किसी online platform पे in advance उनको दे देंगे तो classroom में जब हो आएंगे तो matter पढ़कर आएंगे तो classroom का time हम किसको devote करेंगे HOTS के development के लिए application analysis and synthesis के लिए और teacher की presence में peer learning हो रही है, group learning हो रही है collaborative learning हो रही है, cooperative learning हो रही है तो student बहुतर सीख सकता और हम उसको HOTS के inculcation के लिए improvement के लिए time जे सकते हैं जो कि normal traditional classroom teaching में हमारे पास नहीं होता था क्योंकि हम उनको content content और content ही सिर्फ provide कर पाते थे हैंगे यह बहुत important और बहुत-बहुत blended learning का एक दाम most powerful most promising feature है flipped classroom और हमें पता होना चाहिए उसके बारे बारे में then what is meant by a learner centered environment देखिए हम सब लोग आत करते है learner centered हो गया है teaching centered से learning centered हो गया learner centered हो गया learner centered के बारे में बहुत खास बात एक मुझे मिली तो मुझे लगा आपको शेयर करनी चाहिए कि learner centered आया कहां से इसकी थीम आई है इसके पीछे basic जो है वो ठुपा हुआ है constructivism में कि constructivism हमको यह बताता है कि जो learner है वो अपना knowledge construct करता है देखिए यही लिखा हुआ है कि national research council of the US defines learner centered environment as those that take careful attention to the knowledge, skills, attitudes and beliefs that learners bring with them to the classroom constructivism यही तो कहता है कि जो आपके past experience है जो आप ले के आए है जो आपको in present मिल रहा है उसी के combination से उसी के interaction से आप construct करते है क्या construct करते है आपी knowledge construct करते है यह लिखा है ना construct meaning based on prior knowledge and experience इसको आप scroll करके नीचे तक देख लीजे कि इसमें बहुत खास बात है form of constructivism called social constructivism अच्छा देखो अधिगम करता आधारित वातावराण हमको देना है अधिगम करता केंदृत वातावराण हमको देना है ताकि अधिगम करता जो है वो prime role face करे prime role play करे और जो teacher है वो क्या role play करेगा facility teacher का social constructivism का हम नाम क्यों ले रहे हैं क्योंकि हमारा environment है ना तो उसमें teacher, parent, peer group, community members, helping members सबका role है तो जो learner है उसको mastery, concept, attainment की provide करने में यह सभी लोग मदद करते हैं और वो अपनी knowledge का construction खुद करता है और यह facilitator हो गाई यह matter आपके पास है आप इस matter को ताय जैसे पढ़ लेजे जब मेरा computer मेरा साथ देगा तो मैं PPT भी share कर दूँगे आपके संग लेकिन यह matter बताने का जरूरी था इस वक्त आज तो इसलिए यह करना पड़ा तो ICT, Information and Communication Technology मैंने ICT in education के यह नहीं लिया है कि क्या use है, क्या misuse है क्या correction है, क्या consequence है क्या plus point है, क्या minus point ICT in education में जो general इन जनरल बाते हैं हो रही है, उनके बारे में हमको पता है कि नहीं हमको पता होना चाहिए ICT, E-Learning, Blended Learning, उसी को Hybrid Learning भी कहते हैं Clipped Classroom, Open and Distance Learning और Learner Centered Environment इतना आपको जरूर पता होना चाहिए आज कल के जमाने में और वैसे तो educational technology के में syllabus में होता है है I hope I will be clear enough to at least comprehend this concept, this construct